हेलो स्टूडेंट्स, तो हम पढ़ रहे हैं आपके पास इलेवंथ का N C E R T book से पाँचों चैप्टर आपके पास। इससे पहले मैं आपको Complex Number का इंट्रोडक्शन बता चुका हूँ और उस पर लगने वाले ऑपरेशन बता चुका हूँ, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन पे। ठीक, तो आज मैं आपको बता रहा हूँ सम्मिश्र संख्या का मापांक यानी मॉडुलस। मॉडुलस फंक्शन हमने आपके पास वहाँ पर टाइप्स ऑफ फंक्शन के रूप में भी आपके पास पढ़ा था। तो यहाँ पर हम Complex Number का मापांक निकालना चाहते हैं। तो देखिए पास अगर कोई सम्मिश्र संख्या आपके पास दी हुई आपके पास z equal to a plus iota b is given complex number, ये कोई दिया हुआ क्या है, कोई Complex Number है। ठीक है, तो इसका जो मापांक होगा उसको निरूपित करेंगे इस प्रकार। देखिए modulus of z equal denote किया जाएगा z, और ये कुछ और नहीं है, आपके पास रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट के स्क्वायर का रूट होगा। ये इक्वल टू होगा root a square plus b square आपके पास। ठीक है, तो इस प्रकार सिंपल सा आपके पास है कि आपके पास अगर कहा जाता है कि आपको मॉडुलस निकालना है z का, तो उसको डिनोट कैसे करेंगे, मॉड z के द्वारा, और ये इक्वल टू आपके पास होगा root a square plus b square इस प्रकार। ठीक है, जैसे मैंने एग्जाम्पल के रूप में कहा आपके पास, मैंने कहा इफ z इक्वल टू है टू प्लस आइटा फाइव, तो इसका जो मॉडुलस होगा मॉड z इक्वल टू हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। तो ये पास हो रहा है, ये चार ये हो गया और पच्चीस ये, तो कितना हो गया रूट उनतीस। तो इसका मॉडुलस कितना रहा है रूट उनतीस। तो ये मापांक आपके पास है। फिर आपने पढ़ा था संयुग्मी और गुणात्मक प्रतिलोम। तो देखो एक बार हमें मालूम है कि आपके पास इस z के लिए जो इसका संयुग्मी होता है वो इक्वल टू कहलाता है a माइनस आइटा बी। इसे कहते हैं आपके पास Conjugate या संयुग्मी। और साथ में आपको बताया गया था z इनवर्स लिखो या वन अपॉन जेड यानी गुणात्मक प्रतिलोम z का, तो वो आपने ऐसे लिखा था आपके पास a minus iota b upon a square plus b square. ये कुछ इस प्रकार से था, तो ध्यान देने पर तो ये एक संयुग्मी आपके पास था और ये आपके पास था उसका गुणात्मक प्रतिलोम यानी Multiplicative Inverse.
इस जेड के लिए ये हो गया उसका संयुग्मी, ये आपके पास Multiplicative Inverse. अगर मैं इसकी तुलना ये जो मापांक निकाला ना उसका यूज़ करते हुए और संयुग्म यूज़ करता हूँ तो मैं देखो देखो then मुझे प्राप्त हो रहा है z inverse equal to, देखो ए माइनस आइटा बी जो है वो कुछ और नहीं क्या है, उसका संयुग्मी है, यानी आपके पास ये इक्वल टू हो जाएगा जेड बार अपॉन ये है A square plus B square, और आपने पढ़ा कि मॉडुलस इक्वल टू होता है root A square plus B square, यानी मैं इसको लिखता हूँ मॉड जेड का होल स्क्वायर, जो मॉड जेड ये इसका स्क्वायर करेंगे तो ये मुझे A square plus B square मिलेगा। तो इसके आधार पर मैं कह सकता हूँ आपके पास कि मुझे गुणात्मक प्रतिलोम निकालने का एक फॉर्मूला और मिल गया है। कैसे निकालेंगे? जेड जो है उसका आपके पास जो संयुग्मी है अपॉन जो उसका मापांक होगा उसका स्क्वायर कर दिया जाएगा, ठीक। तो ये आपके पास है दो, आपके पास किसी दी हुई सम्मिश्र संख्या के लिए संबंध, या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो और, तो ये आपके पास था, तो इसको लिखा जा सकता है जेड इनवर्स, ये आपके पास है वन अपॉन जेड था, इसको मल्टीप्लाई कर लो पास, तो ये ऐसे भी लिखा जाता है Z inverse into mod Z का square equal to Z bar, या एक रिलेशन ये भी हो सकता है। अब मुझे माना मैं जेड इनवर्स को लिखते हैं वन अपॉन जेड, तो ये वन अपॉन जेड है तो जेड मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगा, तो मिलेगा जेड इंटू जेड बार, यानी जेड को जब उसके संयुग्मी से गुणा करते हैं तो क्या मिलता है आपके पास, उसके मापांक का वर्ग। तो ये रिलेशन आपके पास है, इन रिलेशन को हम याद करते हुए आगे क्वेश्चन भी करने वाले हैं आपके पास, ठीक है। कुछ इसकी प्रॉपर्टीज़ आपके पास या कुछ रिजल्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट रिजल्ट जो हमको यहाँ पर यूज़ करने हैं आगे क्वेश्चन में, तो देखिए क्या है आपके पास। तो कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपके पास इन सम्मिश्र संख्याओं के लिए आपके पास, जब आपके पास उसके माप, जिस आपके पास मापांक और Conjugate पर आधारित है आपके पास, ठीक है। मान लो if Z one and Z two are two complex number, ठीक। तो पहला रिजल्ट आपके पास है कि Z one into Z two, क्या आपके पास दो सम्मिश्र संख्याओं का प्रोडक्ट कैसे निकालते हो मैंने आपको बताया, तो पर वो भी एक सम्मिश्र संख्या होता है, तो उसका जो मापांक होगा वो कुछ और नहीं, इन दोनों सम्मिश्र संख्याओं के मापांकों का गुणनफल होने वाला है। तो ये सिंपल सा रिजल्ट आपके पास है कि आपके पास दो समस्या, दो सम्मिश्र संख्याओं को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो उनका एक नया मल्टीप्लाई करके एक नई सम्मिश्र संख्या मिलती है, उसका जो मापांक होगा वो इन दोनों के मापांकों के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होगा, ठीक। इसी प्रकार अगर z one upon z two ये पॉसिबल हो रहा है और इसका मापांक निकालना तो ये कुछ और नहीं क्या होगा, mod z one upon mod z two. पर इसमें अनिवार्य रूप से जो मॉड जेड टू हो वो does not equal to zero होना चाहिए आपके पास, मतलब उसको शून्य नहीं होना है आपके पास इसके मापांक को, जेड टू के मापांक को, ठीक। तीसरी प्रॉपर्टी आपके पास है कि अगर z one into z two एक जब मल्टीप्लाई कर दो एक नया सम्मिश्र संख्या मिलती है, उसका जो संयुग्मी होगा ऊपर बार मतलब संयुग्मी, ये इक्वल टू कुछ और नहीं, जेड वन का संयुग्मी इंटू जेड टू का संयुग्मी का मल्टीप्लाई होने वाला है, ठीक। इसी प्रकार एडिशन सब्सट्रैक्शन के लिए भी है, अगर z one plus minus z two आप कर रहे हो और उसका क्या आपके पास है होल का, क्योंकि मुझे मालूम है कि दोनों का जोड़ने या घटाने पर भी क्या मिलता है, एक नया सही आपके पास Complex Number मिलता है। तो अगर उस Complex Number का आपने Conjugate निकाला तो कुछ और नहीं, सिंपली दोनों के संयुग्मी का योग व अंतर होने वाला है आपके पास। सिंपल सी प्रॉपर्टीज है, इनका यूज़ हम आगे क्वेश्चन में करने वाले हैं। और लास्ट है z one upon z two, जैसे यहाँ पर आपके पास ये मापांक के लिए है और यहाँ पर आपके पास हो जाएगा होल का संयुग्मी, ये इक्वल टू सिंपली हो जाएगा जेड वन का संयुग्मी अपॉन जेड टू का संयुग्मी, पर अनिवार्य रूप से जेड टू को शून्य नहीं होना वाला आपके पास, ठीक है। तो ये कुछ उसके इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, इनका यूज़ हम करेंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ मेनली कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स और टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आपके पास। कुछ हम एक्सरसाइज से करेंगे, कुछ एग्जांपल से करेंगे आपके पास, ठीक। अब एग्जांपल देखिए बस आपको Multiplicative Inverse निकालना है इस सम्मिश्र संख्या के लिए, यानी गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना है for two minus three iota. तो देखिए पास सॉल्यूशन आपके पास, तो निकालने के दो तरीके आपके पास हो गए हैं कुल मिला के, ठीक है। तो माना आपके पास ये जो सम्मिश्र संख्या है वो है z, इसका अगर आपके पास Multiplicative Inverse निकालना तो दो तरीके आपके पास है। एक तो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, उसको दोबारा एक्सप्लेन कराना देखो। तो देखो then अगर ये z आपके पास सम्मिश्र संख्या है तो उसके लिए Multiplicative Inverse हो जाएगा z inverse या वन अपॉन z। तो z inverse equal to हो जाएगा सिंपली, या वन अपॉन z जो था equal to one upon two minus three iota, ये आपके पास प्राप्त हो रहा है। पर मैं चाहता हूँ कि ये भी सम्मिश्र संख्या के रूप में आना चाहिए था, पर ये उसके standard form a plus iota b के रूप में नहीं है। तो हम उसको चेंज, उसमें चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इस डिनोमिनेटर जो आपके पास जो ये जो जेड है ना, इसके संयुग्मी से गुणा कर देंगे, यानी टू प्लस थ्री आइटा से ऊपर नीचे गुणा हो जाएगा। तो ऊपर तो हो जाएगा Two plus three iota upon, इसको देखें तो ये है ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो यानी A square minus B square, तो यानी टू का स्क्वायर माइनस थ्री आइटा का स्क्वायर, तो आपके पास हो रहा है two plus three iota upon four. Iota का स्क्वायर करेंगे तो आइटा का स्क्वायर होता है माइनस वन, तो ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और थ्री का स्क्वायर कितना गया नाइन, तो आपके पास बच रहा है two plus three iota upon thirteen, यानी आपके पास जेड इनवर्स इक्वल टू आ रहा है two upon thirteen plus iota three upon thirteen. तो ये मिल गया आपके पास उस जेड के लिए उसका गुणात्मक प्रतिलोम। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका जो मैंने अभी आपको डायरेक्ट फॉर्मूला वाला बताया, उसके अनुसार जेड इनवर्स यानी Multiplicative Inverse जो होता है वो इक्वल टू होता है जो संयुग्मी होगा अपॉन मापांक का स्क्वायर। ये भी आपको बताया था, ठीक है। तो देखो पास सबसे पहले z के लिए z अगर ये है तो यानी z equal to था two plus iota minus three, ये है आपके पास, ये z है। तो इसका संयुग्मी क्या होगा, तो z बार इक्वल टू हो जाएगा, क्या करते हैं भाई मानक रूप में मैंने लिखा ना a plus iota B के रूप में लिखा, अगर ये z है तो उसका संयुग्मी होता है a minus में, तो ये हो जाएगा two minus iota minus three, यानी सिंपली कुछ और नहीं, ये है टू प्लस आइटा थ्री, ये हो गया। इसी प्रकार जब मैं मापांक की बात करूं z के लिए, तो z का मापांक क्या होता है आपको मालूम है, A square plus B square, यानी टू का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर। तो इसको देखिए आपके पास ये हो गया प्लस नौ और ये चार, यानी रूट थर्टीन। तो इसके अनुसार आपके पास मिल रहा है z inverse equal to formula है ये, तो ये हो जाएगा two plus iota three upon root thirteen का स्क्वायर, यानी आपके पास मिल रहा है two upon thirteen plus iota three upon thirteen. तो दोनों फॉर्मूले से सेम आपके पास मान मिल रहा है। आप ये इसका यूज़ हम माना ज़्यादातर क्वेश्चन में जब हम उसको ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करना चाहेंगे ना, तो उसमें ज़्यादा यूज़ होने वाला है आपके पास, ठीक। तो ये सिंपल सा आपके पास क्वेश्चन आपके पास है जिसमें हमने आ, किसी दिए हुए सम्मिश्र संख्या के लिए उसका गुणात्मक प्रतिलोम यानी Multiplicative Inverse ज्ञात किया है, ठीक। ऐसे क्वेश्चन आपके पास एक्सरसाइज में मिलने वाला है आपके पास। तो उसमें थोड़ा सा ध्यान देना होता है कि पहले वो स्टैंडर्ड फॉर्म में हो जाए ए प्लस आइटा बी। अगर नहीं है, अगर ये मान लो केवल टू होता तो हम कहते हैं इसको टू प्लस जीरो आइटा, तो इसको पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तब जाके हम उसका Multiplicative Inverse निकालने वाले हैं आपके पास, ठीक। अब आपको बता रहा हूँ तो आपको करना क्या है, ये सम्मिश्र संख्या दी हुई है, आपको करना क्या है, इसको ए प्लस आइटा बी का जो स्टैंडर्ड फॉर्म है ना उसमें लिख देना आपके पास, ठीक है। तो सबसे पहले जो दी हुई सम्मिश्र संख्या है वो क्या है देखो, गिवन Complex Number is, ये है z equal to three seven plus iota seven plus iota times of seven plus iota seven. तो ये आपके पास इस प्रकार से दे रखी है आपके पास, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे और इसको किसमें लिखना है, ए प्लस आइटा बी, मतलब real plus iota times of imaginary part में, ठीक। तो क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे जैसे हम करते ही हैं डायरेक्ट। तो गुणा होगा तो कितना होगा, इक्कीस प्लस आइटा इक्कीस प्लस, जब ये गुणा यहाँ होगा तो आइटा से गुणा होते हो जाएगा सेवन आइटा या आइटा सेवन जो भी लिखा होगा ठीक है। ये आपके पास और ये हो गया plus iota square into seven, तो कुछ आ रहा है, तो ये हो रहा है इक्कीस प्लस आइटा इक्कीस और ये था आइटा टाइम्स ऑफ सेवन, और यहाँ तो आपको मालूम है आइटा स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, माइनस वन, तो हो जाएगा माइनस सेवन। तो हम क्या करेंगे, जो आइटा वाले आपके पास पद है उनमें आइटा को कॉमन ले लेंगे, बाकी जो भी ऐड हो रहा होगा चाहे सब्सट्रैक्ट होगा तो उसको करेंगे। अब बाकी रियल पार्ट में देखो इक्कीस माइनस सेवन, जब इक्कीस में से सेवन माइनस सेवन तो पास कितना हो रहा है फोर्टीन, और ये दोनों तो जुड़ रहे हैं तो ये आपके पास हो जाएगा प्लस आइटा अट्ठाईस। तो ये आपके पास किस फॉर्म में आ गया, स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। ये आपके पास था z equal to a plus iota b के रूप में व्यक्त हो गया है। अगर कहा जाता है कि इसका संयुग्म भी निकालिए, अगर कहा जाता कहते हैं इसके लिए संयुग्म भी निकालिए, अगर ये क्वेश्चन ऐसा ना हो के ऐसा होता है कि इसका संयुग्म भी निकालिए, तो हम क्या करते हैं पहले इसको सिंप्लीफाई ही करते हैं ऐसे रूप में, और तब क्या करते हैं संयुग्म में क्या हो जाएगा, z बार इक्वल टू ये हो जाएगा फोर्टीन माइनस आइटा ट्वेंटी एट। तो इसका जेड बार निकल गया। ऐसी मापांक निकालने लगे तो आपको पास डायरेक्ट फॉर्मूला है root a square plus b square, यहाँ पर ये ए है ये बी है, और Multiplicative Inverse निकालने के लिए कहें तो वो भी हम निकाल सकते हैं, ठीक। तो सिंपल से क्वेश्चन आपके पास आने वाले हैं। तो मैं आज आपको एक्सरसाइज के भी कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ आपके पास, ठीक है, Exercise 5.1 के। तो आपके पास Exercise 5.1 में जो पहले 10 प्रश्न हैं उन सब में आपके पास एक ही चीज़ करनी है। उसमें करना क्या है कि दिए हुए एक सम्मिश्र संख्या को मानक रूप में चेंज करना है। मानक रूप मतलब z equal to a plus iota b। तो एक एक करके मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ कुछ क्वेश्चन आपके पास, कुछ आप खुद करोगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले जो सम्मिश्र संख्या दी हुई है उसको देख लीजिए एक बार। Z equal to पहले सम्मिश्र संख्या पहले क्वेश्चन में है five iota into minus three upon five iota, ये कुछ इस प्रकार से है। तो करना क्या है, इसको पहले हमको क्या करना है, स्टैंडर्ड फॉर्म में करना, चेंज करना, मतलब ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करना है। तो हम करेंगे क्या, केवल सिंप्लीफाई करना है, मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिवाइड तो डिवाइड करना है, या आपके पास गुणा हो रहा है तो गुणा कर देना है, और उसको ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त किया जाएगा, ठीक है। देखो किस प्रकार से ये मल्टीप्लाई में है दोनों, तो ये दोनों मल्टीप्लाई में तो आपके पास हो जाएगा, देखो आइटा और आइटा हो जाएगा आइटा स्क्वायर, और जब गुणा करें तो हो रहा है माइनस, जब गुणा करें तो माइनस Three into iota square. क्यों यही हो रहा है? क्योंकि फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, माइनस थ्री रह जाएगा, तो यार आइटा स्क्वायर है, और आइटा स्क्वायर इक्वल टू होता है माइनस वन, तो कितना केवल बच रहा है थ्री, तो जेड इक्वल टू बच रहा है केवल थ्री। इसको जब स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो जेड इक्वल टू हो जाएगा थ्री प्लस आइटा ज़ीरो। तो ये क्या आ गया, स्टैंडर्ड फॉर्म में। सिंप्लीफाई करना है केवल और बाकी सॉल्यूशन निकाल दें, वो आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख देना है, ठीक। इसी प्रकार से एक आपके पास तीसरा क्वेश्चन आपके पास में z equal to दिया हुआ है आइटा की पावर माइनस थर्टी नाइन, आइटा की पावर माइनस थर्टी नाइन, इसको आपको ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करना है। अब क्योंकि यहाँ पर पावर माइनस में तो ये हो जाएगा one upon iota thirty nine. अब मुझे करना क्या होगा, ये जो आइटा की पावर थर्टी नाइन है इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। उसके लिए मैं करूँगा इसको चार के गुणज प्लस कांस्टेंट के रूप में व्यक्त करूँगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन आइटा की पावर, अब ये थर्टी नाइन है तो मुझे मालूम है इसको मैं लिख सकता हूँ चार गुणा नौ छत्तीस प्लस तीन के रूप में। अभी भी ऊपर पावर देखो तो नौ चौको छत्तीस, अब प्लस तीन कितना उनचालीस, यही आपके पास रहा है। जब इसको सिंप्लीफाई कर रहा हूँ तो आइटा की पावर में हो जा रहा है आपके पास फोर इंटू नाइन, इसको लिखा जाता है इंटू आइटा की पावर थ्री, तो कुछ इस प्रकार से प्राप्त हो रहा है। तो ये आपके पास आया, तो मैंने करना क्या आपको, मतलब ये जो पावर थी इसको चार के गुणज के रूप में व्यक्त कर देना है, क्योंकि मुझे मालूम है चार के गुणज का जब भी मान निकाल लेता है तो आपके पास हमेशा क्या होता है, उसकी वैल्यू होती है वन। तो आपको मालूम है क्योंकि आइटा की पावर फोर के इक्वल टू में से क्या होता है वन, तो ये तो हो जाएगा वन और रह जाएगा आइटा क्यूब। और इसके साथ साथ मुझे आइटा क्यूब का मान भी मालूम था कितना था, माइनस आइटा, तो ये हो जाएगा देखो one upon one into minus iota. अब दिक्कत ये आपके पास है कि मुझे तो चाहिए उसको ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त, अब मुझे यहाँ पर मिल रहा है माइनस आइटा, मुझे मिल रहा है माइनस वन अपॉन आइटा प्राप्त हो रहा है, ये माइनस को मैंने ऊपर भेज दिया आपके पास, ठीक है, तो माइनस आइटा। तो क्या करेंगे आपके पास, इसको उसमें चेंज करने के लिए ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे आइटा से, किसे मल्टीप्लाई कर देंगे आइटा से, तो ये हो जाएगा आपके पास minus iota upon iota square, और आइटा स्क्वायर आपको मालूम है कितना होता है माइनस वन, तो ये हो जाएगा minus iota upon minus one, यानी केवल आइटा बच रहा है। अब आइटा बचा है तो उसको अगर आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो ये हो जाएगा ज़ीरो प्लस आइटा, तो ये आपके पास क्या आ गया, इसका मानक रूप आपके पास आ गया। ये हो गया ए प्लस आइटा इंटू, चाहे तो आप इसके साथ वन लिख लो समझने के, और ज़्यादा समझने के लिए हो गया ए प्लस आइटा बी। तो ये इस प्रकार से आपके पास क्या हो गया, इसमें क्योंकि रियल पार्ट पूरा जीरो है तो एक प्योर क्या है आपके पास इमेजिनरी नंबर, Complex Number प्राप्त हो रहा है जेड के रूप में आपके पास, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, जब ये वन अपॉन में आ गया तो हम जब भी आइटा भाग वाला भाग नीचे आए ना तो हम क्या करेंगे, उसको अपॉन से हटाएँगे। अपॉन से हटाने के लिए क्या करेंगे, आप चाहे तो आप कह सकते हो कि माइनस आइटा बच रहा है ना, तो माइनस आइटा का Conjugate क्या हो रहा होगा, प्लस आइटा, तो प्लस आइटा से मैंने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसे भी कहा जा सकता है। पर आएगा आपके पास क्या, केवल आइटा प्राप्त हो रहा है, जिसको मैं अगर ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करूँ तो हो जाएगा zero plus iota into one. तो ये आपके पास हमने क्या कर दिया, इस सम्मिश्र संख्या को स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर दिया आपके पास, ठीक। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर छठवां बता रहा हूँ। यहाँ पर क्या है, आपके पास z equal to, ये भी एक सम्मिश्र संख्या है, माइनस एक सम्मिश्र संख्या है, यानी दो सम्मिश्र संख्याओं के का अंतर है। तो पहले हम उस अंतर को ज्ञात कर लेंगे और तब जाके क्या करेंगे, उसको ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करने वाले हैं। देखो अब सम्मिश्र संख्या का अंतर है तो अंतर कैसे करते हैं, आपको मालूम है, जैसे एडिशन करते हैं वैसे ही, मतलब रियल पार्ट में से रियल पार्ट माइनस, इसका real part one upon five है, माइनस करेंगे रियल पार्ट को माइनस फोर, ठीक, तो रियल पार्ट से रियल पार्ट माइनस हो गया। उसके बाद से वैसे ही इमेजनरी पार्ट में से इमेजनरी पार्ट को minus plus iota two upon five minus iota five upon two, तो ये हो रहा है, इसको सिंप्लीफाई कर दो, देखो पाँच चौको बीस और माइनस एक यानी माइनस उन्नीस बटे पाँच। अब इन दोनों में आइटा उभयनिष्ठ मैंने ले लिया, आपके पास बच रहा था दो बटे पाँच माइनस पाँच बटे दो, ये इस प्रकार से बच रहा है। जब सिंप्लीफाई कर दिया हो रहा है माइनस उन्नीस बटे पाँच प्लस आइटा, अब जब मैं इसको सॉल्व करूँ तो एलसीएम हो रहा है कितना, दस, और ये हो रहा है फोर माइनस पच्चीस, तो आपके पास हो रहा है माइनस उन्नीस बटे पाँच plus iota times of minus, इसमें देखो आपके पास कितना बच रहा है इक्कीस बटे दस, तो ये आपके पास आ रहा है, चाहे तो आप माइनस माइनस भर देंगे, माइनस उन्नीस बटे पाँच माइनस आइटा इक्कीस बटे दस। अब क्योंकि उसने कहा है कि स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, तो वैसे स्टैंडर्ड फॉर्म यही है, ए प्लस आइटा बी के रूप है, ए हो गया ये और प्लस ये हो गया और आइटा और ये क्या हो गया बी, तो इसको चाहे तो आप ऐसे रहने दो आपके पास प्लस में और ये माइनस में, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज हो गया, ये हो गया A plus iota times of B. Simple से क्वेश्चन आपका, ज़्यादा कुछ मेरे पास अलग से कुछ करना नहीं है, बस अगर एडिशन में तो एडिशन कर देना है, सब्सट्रैक्शन में तो सब्सट्रैक्शन कर देना है, और मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा आपके पास, ठीक। आपके पास है क्वेश्चन नंबर आठवां, इसमें सम्मिश्र संख्या दी हुई आपके पास है z equal to one minus iota की होल पावर फोर। देखिए आपके पास आपने स्क्वायर या क्यूब तक फॉर्मूले पढ़े हैं, पावर फोर के लिए तो पढ़ा नहीं है। अभी हमारे पास आठवां चैप्टर इस बुक में आपके पास है बाइनोमियल थ्योरम, जब हम उसको पढ़ लें तो उसको बाइनोमियल थ्योरम से कर सकते हैं, पर अभी हमने उसको पढ़ा नहीं है, तो मैं आपको जो बेसिक है आपके पास उसी के आधार पर बता रहा हूँ। देखिए आपके पास जो वन माइनस आइटा की होल पावर, उसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस आइटा का स्क्वायर, क्योंकि मुझे इसका फॉर्मूला मालूम है, और वन माइनस आइटा का स्क्वायर लिख सकते हैं। चाहे तो मैं इसको क्यूब और इसको ऐसे ही रह के इसको क्यूब से खोल लिया, उसके बाद वन माइनस आइटा से गुणा कर दिया, ऐसा भी कर सकता, पर मैंने आइटा स्क्वायर का यूज़ किया क्योंकि ताकि एक जैसा फॉर्मूला लगना है दोनों में। तो देखो ये है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो फॉर्मूले के अनुसार हो जाएगा A square plus B square मतलब आइटा का square minus two into A into B यानी टू आइटा। ये अब जो यहाँ पर हुआ है वैसे ही यहाँ पर भी होने वाला है, क्योंकि भाई सेम क्वांटिटी है तो उसका स्क्वायर भी वही है। तो वन प्लस आइटा का स्क्वायर माइनस टू आइटा। अब क्योंकि मुझे मालूम है आइटा स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, ये होता है आपके पास माइनस वन, तो ये हो जाएगा one minus one minus two iota, यहाँ पर भी होगा one minus one minus two iota, तो ये वन से वन कैंसिल हो गया, आपके पास बच रहा है केवल यहाँ पर minus two iota into minus two iota, तो यानी आपके पास हो गया फोर आइटा स्क्वायर। क्योंकि जब मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये माइनस टू माइनस टू हो गया फोर, और उसके बाद क्या रहा है आइटा स्क्वायर, तो आपके पास आइटा स्क्वायर का मान मुझे पहले भी मिला है, तो ये हो जाएगा माइनस चार, तो z equal to प्राप्त हुआ माइनस चार। अगर इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना तो ये हो जाएगा minus four plus iota zero, या जीरो आइटा भी लिख सकते हैं, पर क्योंकि standard form A plus iota B के रूप में है तो ये इस प्रकार से पास क्या मिल गया आपके पास। ये सम्मिश्र संख्या को हमने ईजिली किसमें चेंज कर दिया है, आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर दिया है। ठीक, अब मैं आपको बता रहा हूँ क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज का फोर्टीन है, लास्ट क्वेश्चन आपके पास है। इससे पहले वाले जो क्वेश्चन आपके पास है Multiplicative Inverse निकालने हैं, तो वो आप कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, तो मैं इसका लास्ट क्वेश्चन जो है एक्सरसाइज का वो बता रहा हूँ आपके पास। देखिए करना इसमें भी वही है, ये जो आपके पास एक देर का आपके पास फंक्शन ये सम्मिश्र संख्या, इसको भी ए प्लस आइटा बी के स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना है। किसमें चेंज करना है, ए प्लस आइटा बी के स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना है। ठीक, तो इस एक्सप्रेशन जो आपके पास दिया हुआ है, ये आपके पास इस एक्सप्रेशन को ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करना है आपको। ठीक, तो करेंगे क्या, सिंप्लीफाई करेंगे। तो देखो एक बात, इसको उस ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करने मैं क्या करूँ, देखो ऊपर वाले भाग को देना ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो उसका फॉर्मूला लग जाएगा, और इसको सिंप्लीफाई करना तो ये हो जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी है तो ये हो जाता है, यानी हो जाएगा थ्री का स्क्वायर यानी ए स्क्वायर और आइटा रूट फाइव का होल स्क्वायर। तो ये हो गया A square minus B square. जब नीचे वाले को सरल कर रहा हूँ तो ये हो रहा है root three plus root two iota minus root three plus root two iota, तो कुछ ऐसा, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल। तो जब मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ ऊपर वाला भाग हो जाएगा थ्री का square nine minus iota square और रूट फाइव का हो गया फाइव अपॉन ये आइटा स्क्वायर। अब जब सिंप्लीफाई तो ये बच रहा है रूट टू आइटा और रूट टू यानी टू रूट टू आइटा, ये बचा आपके पास, ठीक। तो आपके पास बच रहा है इस प्रकार से। और जब जब सिंप्लीफाई कर रहा हूँ तो ऊपर वाले भाग में आइटा स्क्वायर आया है, तो आइटा स्क्वायर आपको मालूम है आइटा स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है हमेशा वन, तो ये आपके पास हो गया माइनस वन, तो माइनस वन के कारण क्या हो जाएगा माइनस वन का प्लस, तो आपके पास बचेगा देखिए नाइन ये है और प्लस फाइव यानी fourteen upon two root two into iota, ये आपके पास प्राप्त हुआ। थोड़ा और सरल करें तो आपके पास टू से फोर्टीन भी कट रहा है, तो ये इक्वल टू हो जा रहा है, जब पूरे को सिमिलर मैंने टू रूट टू से ऊपर से मल्टीप्लाई किया तो आपके पास कैंसिल हो जाएगा आपके पास, तो आपके पास बचेगा seven upon root two iota, ये बच रहा है आपके पास, ठीक। तो अभी भी ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं आया और जो डिनोमिनेटर है ना उसमें है ना आइटा आया हुआ है, तो मैं चाहे तो इसको रूट टू से ऊपर नीचे रूट टू आइटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करता हूँ। देखो मैंने क्या कर दिया, ये जो नंबर नीचे है इसी से मैंने क्या कर दिया ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, यानी रूट टू आइटा से मल्टीप्लाई कर दिया, तो कितना होता है देखिए, तो ये हो जाएगा seven root two iota upon, यहाँ पर देखो तो रूट टू रूट टू का स्क्वायर और आइटा का भी क्या हो गया स्क्वायर, तो ये हो रहा है seven root two iota upon root two का स्क्वायर तो हो गया टू और आइटा स्क्वायर क्या होता है हमेशा माइनस वन, तो आपके पास मिल रहा है minus seven root two upon two into iota. तो अगर कहा जाए कि इसको इस जो दिया हुआ व्यंजक है या एक्सप्रेशन है इसको ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करें तो ये इक्वल टू हो जाएगा ज़ीरो प्लस आइटा, क्योंकि मुझे ए प्लस आइटा बी के रूप में तो ए हो गया ये प्लस आइटा और बी के रूप में minus seven root two upon two. तो ये आपके पास हो गया कि आपके पास सम्मिश्र संख्या के इंट्रोडक्शन को मैं हमने पढ़ा कि सम्मिश्र संख्या किसे कहते हैं, उसका संयुग्मी कैसे निकालते हैं, उसमें रियल पार्ट इमेजिनरी पार्ट क्या है, कैसे दो सम संख्याओं को जोड़ते हैं घटाते हैं, उनका गुणा किया जाता है, और भाग के लिए Multiplicative Inverse निकालना है, वही आपके पास गुणा होने वाला है आपके पास, ठीक। और थोड़ा ध्यान देना आपके पास जब भी कहा जाता है कि सम्मिश्र संख्या को मानक रूप में यानी ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त कीजिए, तो आपको ध्यान देना कि जब भी अगर वो प्रमेय के रूप में आए कहीं पर, तो अगर आइटा वाला भाग नीचे आता है तो उसको अपॉन से आइटा वाले भाग को हटाना है। उसके लिए देखिए जैसे इस प्रश्न में मैंने जो टू रूट टू आइटा था उसको जब सिंप्लीफाई करते तो seven upon two root two आ रहा था, तो मैंने टू रूट आइटा से क्या करते ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। मुझे आइटा को हटाना था ताकि एक आइटा आइटा मुझे मालूम है किसका यूज़ कर रहा हूँ, जो आयोटा की पावरों का जो गुण है ना, उनका यूज़ किया जा रहा है। देखिए आयोटा की पावर का जो गुण है वो है क्या, आपको मालूम है आयोटा इक्वल टू होता है रूट माइनस वन और आयोटा स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है माइनस वन। आयोटा क्यूब की बात करें तो यानी आयोटा इंटू आयोटा स्क्वायर यानी आयोटा स्क्वायर माइनस वन यानी माइनस आयोटा। और आयोटा की पावर फोर या उसका कोई गुणा जो होता है तो हमेशा याद रखना ये इसको लिख, ये हमेशा इक्वल टू क्या होता है वन। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना आपके पास, बाकी आयोटा के संबंधित जितने भी प्रश्न होंगे आप इजीली कर सकते हो आपके पास, ठीक। तो ये था आपके पास इंट्रोडक्शन में Complex Number के इंट्रोडक्शन में पहली एक्सरसाइज, जिसमें हमने उसका गुणात्मक प्रतिलोम के क्वेश्चन भी किए, उनको मानक रूप में लिखने का तरीका जो था उसके क्वेश्चन अलग अलग प्रकार से, एक ही जैसे एक ये व्यंजक दिया हुआ है, एक्सप्रेशन दिया हुआ है, इसको भी ए प्लस आयोटा बी के मानक रूप में व्यक्त कर दिया हमने आपके पास, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल्स भी हैं वो भी कीजिएगा, आपके पास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा आपके पास।